Health and beauty tips और प्रोडक्ट रिव्यू के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए नए वीडियो नोटिफिकेशन के लिए। दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर संतोष कुमार स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल बी हेल्दी में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं स्मार्टफोन से होने वाले दुष्प्रभाव के बारे में। दोस्तों आजकल स्मार्टफोन का उपयोग बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है, जिसे देखो स्मार्टफोन पे ही नज़रें गड़ाए हुए हैं। दोस्तों अगर आप भी स्मार्टफोन का बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, उसका उपयोग करते हैं, ज़्यादा देर तक उसके स्क्रीन पे अपने नज़रें गड़ाए रखते हैं तो आपके रेटिना ख़राब हो सकती है, क्योंकि स्मार्टफोन से निकलने वाली जो एक नीली रोशनी होती है वो हमारे रेटिना पे बहुत ही ज़्यादा असर करती है। दोस्तों स्मार्टफोन में ब्लू लाइट का इस्तेमाल स्क्रीन को स्पष्ट ब्राइट दर्शाने के लिए किया जाता है। दोस्तों ब्लू लाइट को वेव्स शॉर्ट और हाई एनर्जी की होती है। लगभग सभी डिजिटल डिवाइसेस में हाई एनर्जी ब्लू लाइट का ही इस्तेमाल किया जाता है, जो हमारी आँखों पे बहुत ही ज़्यादा गहरा असर छोड़ती है। दोस्तों सामान्यतः होता क्या है कि जब हम अपना स्मार्टफोन यूज़ करते हैं तो उसके स्क्रीन पे हम लगातार देखते रहते हैं, जिससे एक प्रक्रिया ये होती है कि जितनी मात्रा में हमारी सामान्य अवस्था में पलकें झपकती हैं उतनी मात्रा में झपक नहीं पाती हैं, जिससे कि आँखों को आराम नहीं मिल पाता है। और लगातार देखते रहने से हमारी आँखों पे काफ़ी दबाव पड़ता है, जिसके वजह से हमारी आँखें थक जाती हैं और हमारी जो एकाग्रता होती है उसकी जो क्षमता होती है उसमें काफ़ी कमी आ जाती है। इसके अलावे चीज़ें दोहरी दिखने की भी समस्या हो जाती है। दोस्तों आँखें जो होती हैं ब्लू लाइट को ब्लॉक नहीं कर पाती हैं और ये रेटिना तक आसानी से पहुंच जाता है और उसको क्षति पहुंचाता है। इस प्रकार से नीली रोशनी के निरंतर संपर्क में रहने से हमारी आँखों में मैक्युलर डीजेनरेशन और रेटिना के क्षतिग्रस्त होने की समस्या आ जाती है, जो आँखों के लिए बहुत ही ख़राब बात है। दोस्तों इसका प्रभाव बच्चों पे और भी ज़्यादा देखने को मिलता है, इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा स्मार्टफोन से दूर रखा जाए। तो दोस्तों अब आइए मैं आपको बताता हूँ कि इससे आप कैसे बच सकते हैं, इन सब परेशानियों से कैसे आप बच सकते हैं। दोस्तों जितना हो सके उतना ही हमें कम स्मार्टफोन का यूज़ करनी चाहिए, यानी कि जितना देर ज़रूरी हो उतना देर ही हमें इसका यूज़ करना चाहिए। इसमें फ़िल्टर्स का इस्तेमाल करना चाहिए। आजकल मार्केट में बहुत सारे फ़िल्टर्स मिल रहे हैं जो इससे निकलने वाली रोशनी को फ़िल्टर करके भेजते हैं हमारी रेटिना को, जिससे हमें कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। दोस्तों, इसके अलावे ज़्यादा नज़दीक से हमें स्मार्टफोन का यूज़ नहीं करना चाहिए। कम से कम 30 से 40 सेंटीमीटर दूर से ही हमें स्मार्टफोन का यूज़ करना चाहिए। तो दोस्तों, आशा करता हूँ आज की दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसे ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को अपने मित्रों को ज़रूर शेयर करें, जिससे कि उनको स्मार्टफोन से होने वाले दुष्प्रभाव से पता चल सके और उससे बच सके। तो दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में नए सब्जेक्ट नई जानकारियों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।